तो तिलक वर्मा ने भी अच्छी बल्लेबाजी कि कुछ गेदे ही मिली लेकिन तिलक वर्मा से आगी कूँच ने उनको प्रमोट किया कप्तान ने कहा रिंकु तूजा खेल करा आपने कभी ये सोचा था कि जिस टीम में विराट ना हो, रोहित ना हो, जटेजा ना हो, राहूल ना हो, पंत ना हो, गुम्रा ना हो, या फिर समी ना हो, वो टीम कैसे चलेगी लेकिन आज उस cricket की जो कल्पना आपने की थी वो टीम चल रही है दोड रही है वो टीम अस्टेलिया की बखिया उधेर रही है नमस्कार दोस्तो मैं आप सब का सुसील टिवारी जो दूसरा मुकाबला आपने देखा सच में 235 का लक्ष भारत ने बना दिया अस्टेलिया के सामने बड़ा चैलेंज था उसे जीतना लेकिन वो जीत नहीं पाते हैं क्योंकि इतने बड़े रनों का पीछा करना ये अपने आप में खुद चैलेंज है लेकिन जिस तरीके से भारत टीम खेली आप उस मैच को देख रहे थे आपने कभी सोचा होगा 22 साल का लड़का 2020 के पाँच में उभर तक 50 रन पूरा कर लेता है और अपना बल्ला हवा में लहराता है दोस्तों वो है जसस्वी जैसावाल जिस तरीके से उजस्वी ने पारी खेरी वो पार्टनर सिप्थी रितुराज के साथ उसके बाद जिस त हुए है उनकी बल्लेबाजी निडर्ता बेखौफ अंदाज उसने स्टेलिया की बखिया उदेडी यह वही टीम है यह वही विस चॉंपियन टीम है जिन्होंने कुछ चंद हद्थे पहले हमको धूल चटाई थी लेकिन यह नया भारत है नय युवा है यह किसी से डरते नह यह सोचा नहीं होगा कि भारत के चोटी के खिलाडी इसमें सिर्फ एक खिलाडी एक बड़ा नाम है सुरु कुमार यादो को छोड़ के सभी युवा ब्रिगेट है अन्ती मोभरों में रिंको सिंग की बात यहाँ पे करने होगी आपको रिंको सिंग को जितने मौके मिले है मुझे नहीं लगता लगबग 15 सालों के इंटरनेशनल क्रिकेट में आपने भारत की इतिहास में ऐसा पहली बार देखा होगा जो पहला यह जुवा खिलाडे जिसने जब भी इसको मौका मिला है उसने वो प्रदर्शन किया है रिंको सिंग को बल्लेबाजी बेखव थी और टीम रिंको सिंग भारती डगाउट में बैठने वाले नहीं है रिंको सिंग टीम का हिस्सा होंगे क्योंकि इससे पहले देखे तो तिलक वर्मा ने भी अच्छी बल्लेबाजी की कुछ गेदे ही मिली लेकिन तिलक वर्मा से आगी कूँच ने उनको प्रमोट किया कप्तान ने कहा रिंकु तूजा खेल करा रिंकु बेखौफ खेला जिस तरीके से रिंकु ने बल्लेबाजी की तो ये बड़ा चैलेंज है रिंकु सिंग के लिए भी कि वो अगर लगतार पुफॉर्मेंस नहीं देंगे तो भारती टीम में इतने पीछे बैकाप के तोर पे खिलाडी हैं कि वो आप केप दर्सन में जैसे ही गिरावट आती है वो आप अपने मौके का लाव उठाते हैं लेकि रिंकु सिंग की बेहतरीन बल्लेबाजी साथ में गेदबाजी लाइनप की बात करें तो आप रवी बिस्नोई को कभी भी जुटला नहीं सकते हैं ये वही रवी बिस्नोई है तो कि बिस्कुप के डगाउट का भी हिस्सा होने वाले थे लेकिन मौका नहीं मिला भारत के गेदबाजी बल्लेबाजी फिल्डिम यूवा यूथ ने खिला है सैंदार क्रिकेट बताइएगा मेरा वीडियो आपको कैसा